गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to our channel Edu Greed. हम अभी बात कर रहे थे चैप्टर वन का लास्ट पोर्शन एक थोड़ा बाकी रह गया था। दो ही क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको एमसीक्यू में भी पूछ सकते हैं और एक क्वेश्चन ऐसा है जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि बोर्ड में करीब करीब तीन से चार बार पूछ चुके हैं। आइए ऐसे कोई दो क्वेश्चंस देखते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इंटरेस्ट। कहां से शुरुआत करेंगे? Interest. What is the meaning of interest? हमको पता है कि जब भी कोई ऑनर होता है, वो ऑनर अगर कुछ कैपिटल बिजनेस में लाएगा तो उस कैपिटल पे ऑनर को क्या मिलना चाहिए बेटा? इंटरेस्ट मिलना चाहिए। क्या मिलना चाहिए? इंटरेस्ट। उसको हम बोलते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। क्या बोलते हैं? Interest on capital. बट यदि आपको ये याद हो तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ज्यादातर हम सिर्फ ओपनिंग कैपिटल पे गिनते हैं। कौन सी कैपिटल पे गिनते हैं बेटा? ओपनिंग कैपिटल पे। पर सर ओपनिंग कैपिटल ना दी हुई हो तब क्या करे? तब ये करना है। देखो हमने एक बहुत अच्छी सी नोट बनाई थी, VS always if calculate interest on capital use opening capital. कौन सी कैपिटल पे बेटा करना है अपने को? ओपनिंग कैपिटल पे, ठीक है। अगर ओपनिंग कैपिटल नहीं है तो फाइंड करेंगे। अब क्वेश्चन आपको यहां पे दिखेगा इलस्ट्रेशन नंबर टेन, वहां पे आपको क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है, ड्राइंग्स दी हुई है, प्रॉफिट दिया हुआ है और आपको बोला हुआ है कि आपको आठ टका के हिसाब से eight percent interest on capital निकालना है। बेटा कैसे निकालेंगे? देखो एक इक्वेशन है, छोटी सी इतनी सी इक्वेशन है, closing capital plus drawings minus profit. देखना क्या बोला हुआ है बेटा, क्लोजिंग कैपिटल के बाद plus drawings and minus profit. ये चीज आपको समझनी है कि जो हमारी क्लोजिंग कैपिटल होगी नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, उसमें ड्राइंग को प्लस करना है और प्रॉफिट को माइनस करना है, उससे क्या मिलेगा? ओपनिंग कैपिटल। आइए क्लोजिंग कैपिटल हमको दिया हुआ था नाइन्टी सिक्स थाउजेंड प्लस हमने कर दिया ड्राइंग्स, तो हमारा ड्राइंग्स कितना था? छह हजार। तो ninety six thousand plus six thousand equals to one lakh two thousand. अभी उसी वन लाख टू थाउजेंड में से हमें प्रॉफिट को माइनस करना है। प्रॉफिट था हमारा नौ हजार रुपए, one lakh two thousand minus nine thousand, हमको ओपनिंग कैपिटल कितनी मिलेगी? Ninety three thousand. एक्चुअल में हमें क्वेश्चन में कहीं नहीं बोला कि सर ओपनिंग कैपिटल निकालो, लेकिन एक कॉमन सेंस यूज करो कि अगर हमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चाहिए तो उसके लिए ओपनिंग कैपिटल ही निकालनी पड़ेगी, इसलिए मैंने ये चीज की। अब समझ में आ रहा है? थोड़ा आगे बढ़ते हैं।
जब मुझे ओपनिंग कैपिटल मिल चुकी है तो अब मैं क्या करूंगा बेटा, इसी में ओपनिंग कैपिटल मिल गई है सर, अब इंटरेस्ट निकालो। आइए निकालते हैं 93,000 मल्टीपल बाय 8 परसेंटेज। आपके पास कैलकुलेटर है बेटा, सीधे सीधा कैलकुलेटर करो। 93,000 मल्टीपल बाय 8 परसेंटेज, आपका आंसर आएगा 7,440 रुपीज। इतना ही सम था। ये आपको 3 मार्क्स में बहुत कम पूछेंगे, ये आपको एमसीक्यू में ज्यादा पूछते हैं। कहां पे ज्यादा पूछेंगे बेटा? एमसीक्यू में। इसी फॉर्मेट की अगर मैं बात करूं तो ये जो पूरा फॉर्मेट है, अगर इसको हम उल्टा भी कर सकते हैं कि ओपनिंग कैपिटल तो माइनस की जगह क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा, और प्लस है उसकी जगह क्या हो जाएगा बेटा? माइनस हो जाएगा। लाओ दिखाता हूं, देखो अगर आपको ओपनिंग कैपिटल दिया हुआ है तो उसमें प्लस प्रॉफिट करो, माइनस ड्रॉइंग करो, तो आपको क्या मिलेगा बेटा? क्लोजिंग कैपिटल। याद करो आप जब बैलेंस शीट बनाते हो उसके अंदर जब आप कैपिटल की वर्किंग करोगे तो यही वाली वर्किंग करते हो कि भाई capital plus profit plus interest on capital minus drawings, आपको क्या मिलेगी? क्लोजिंग कैपिटल। वही फॉर्मेट है बैलेंस शीट वाला ही, कहीं नया नहीं बनाया हमने। इलस्ट्रेशन 11 लास्ट समय थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करना पड़ेगा। अब ये रहा आपका नीचे क्वेश्चन, वहां पे Janet, Akshara and Sapna, there are 3 partners in the partnership firm. All partners capital is 3 lakh rupees in the ratio of 2 raised to 3 raised to 5. उन सब में से उनको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना था एट द रेट ऑफ, uh, 6 परसेंटेज। यहाँ पे एक दिया हुआ है अक्षरा, उसके नीचे अंडरलाइन करना है तो थोड़ा ध्यान से देखना। Akshara is entitled to get total amount of 45,400। ठीक है, ये इतना बड़ा पैकेज रेडी हुआ, 3 पार्टनर दिए थे, तीनों की कैपिटल मिली हमको 3 लाख रुपए, सबको ब्याज देना था, इंटरेस्ट पे करना है एट द रेट 6%, और इन सबको मिला के इंटरेस्ट और प्रॉफिट को मिला के सपना को कितना मिल रहा है? 45,400। अब हमें क्या करना है बेटा, बहुत सिंपल चीजें करनी है। जैसे कि मेरे पास टोटल कैपिटल है तो मैं उस पर इंटरेस्ट नहीं कैलकुलेट कर पाऊंगा, मुझे तीनों पार्टनर की कैपिटल को अलग-अलग करना पड़ेगा। तो 3 पार्टनर है बेटा, जेनेट, अक्षरा और Sapna. 3 lakh rupees divided by six, sorry two और थ्री, फाइव, फाइव, टेन होता है, मतलब 3 lakh divide by 10 multiple by 2 multiple by 3 multiple by 5, इतना आपको करना है। ठीक है, तो उसके आपका जो एक आंसर निकलेगा वो आएगा 1000। अक्षरा की कितनी है? 90,000।
सपना की कितनी है? डेढ़ लाख रुपए। तो इसी पे अब हम इसको इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे। क्या कैलकुलेट करेंगे हम? इंटरेस्ट। कितने परसेंटेज इंटरेस्ट है? छह टका। कितने परसेंटेज है बेटा? छह टका। तो देखो six sixty thousand multiple by six percent, तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स हंड्रेड, नाइन सिक्स जा fifty four hundred, fifteen six जा नाइन थाउजेंड। ये हमने क्या निकाला बेटा? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। क्या निकाला हमने? इंटरेस्ट ऑन, देखो इलस्ट्रेशन टेन में हम इसी की बात कर रहे थे कि जब भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालना हो हमें ओपनिंग कैपिटल चाहिए। कौन सी कैपिटल चाहिए? ओपनिंग, जिसका यूज करके मैंने इन सबका इंटरेस्ट निकाल लिया। अब बहुत अच्छी बात यह है कि जो सपना था थी, सॉरी अक्षरा, अक्षरा सपना नहीं अक्षरा, ये अक्षरा जो थी उसको प्रॉफिट कितना मिल रहा है? इक्वल, मतलब प्रॉफिट कितना मिल रहा है वो नहीं दिया, लेकिन हमको वो दिया हुआ है कि उनकी जो टोटल, मैं रिमूव कर देता हूं, चलो आपको थोड़ा ज्यादा कंफ्यूजन नहीं हो, ये निकाल दो बस। आपको उतना दिया हुआ है कि अक्षरा को टोटल 45,400 मिलेंगे। एक पार्टनर को क्या मिलेगा? इंटरेस्ट भी मिलेगा और उसका प्रॉफिट भी मिलेगा। इंटरेस्ट प्लस प्रॉफिट दोनों चीजें होगी वहां पे। तो इंटरेस्ट मिल रहा है 5,400, बेटा प्रॉफिट कितना होगा फिर? टोटल इतना है, प्रॉफिट निकालना है हमको, क्या करना है? सिर्फ माइनस करना है। क्या करना है? माइनस। नहीं समझ में आया? एग्जाम्पल देता हूं, समझो मुझे किसी ने 3 रुपए दिए ब्याज के, मुझे किसी ने इंटरेस्ट दिया 3 रुपए, और मेरा इंटरेस्ट और मेरा प्रॉफिट वो मिला दूं तो मुझे टोटल कितने रुपए मिल रहे थे? 10 रुपए। इंटरेस्ट 3 रुपए, प्रॉफिट कुछ होगा, मुझे नहीं पता कितना था, कुछ होगा। सेम इसकी तरह इंटरेस्ट 5,400 है, प्रॉफिट नहीं पता, हाँ, लेकिन टोटल कितना मिल रहा है? इतना। यहां पे टोटल कितना मिल रहा है? 10। तो अगर 3 में कितने मुझे जोड़ने पड़ेंगे जिससे मुझे 10 मिले, तो सर ये तो आप दिमाग से कर लोगे 7। बट बाय the way आपने कौन सा सिंबल यूज किया था? माइनस किया था। 10 माइनस थ्री इक्वल्स टू क्या आपने निकाल दिया बेटा? 7 निकाल लिया। तो उसी तरीके से 45,400 में से 5,400 माइनस करोगे तो आपको कितना प्रॉफिट मिलने वाला है? 40,000। कितना प्रॉफिट मिलेगा बेटा? 40,000 रुपए। तो अब समझो, मुझे क्वेश्चन के अंदर कहीं भी पीएनएल रेशियो नहीं दिया हुआ। सर कैपिटल रेशियो में प्रॉफिट को अलॉट मत करना, मैंने आपको 11 नंबर के इलस्ट्रेशन में भी बताया था, मत करना। नहीं देखा तो फर्स्ट video से शुरू करो, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है।
फोर्टी थाउजेंड है। अगर मुझे प्रॉफिट नहीं दिया तो मैं तीनों का ले लेता हूं equal, one raise to one raise to one. तो प्रॉफिट इन इक्वल प्रोपोर्शन, अगर इसको चालीस मिल रहा है तो इसको भी कितना मिलेगा बेटा? चालीस हजार। इन दोनों को चालीस मिल रहा है तो इसको भी कितना मिलेगा? चालीस हजार मिलेगा। बस आपको बस अब प्लस करना है और यहाँ पे लिखना है। तो forty three thousand six hundred and forty nine thousand हो गया। यहाँ पे हमारा चैप्टर भी खत्म। सर चार या पांच छोटे छोटे वीडियोस बनाए हुए हैं मैंने, पंद्रह बीस मिनट पंद्रह बीस मिनट का जोड़ लोगे ना सवा घंटा होगा। अगर ये सवा घंटा देख लिया तो आपकी बोर्ड की एग्जाम में इस चैप्टर में से एक भी मार्क्स आपका नहीं कटने वाला, उसकी गारंटी मैं देता हूं। ठीक है, विश्वास नहीं हो रहा, मार्वल अवेलेबल है बाहर, पिछले दस साल के पेपर उठा लो और इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन देख लो, ये इसी में से आया है और यही से आया है, एक भी क्वेश्चन बाहर का नहीं आता। ठीक है, पूरा बोर्ड को घोल के पी चुका हूं मैं, तो आपको ज्यादा वो मेहनत करने की जरूरत नहीं है, मैंने सब कुछ करके रखा है, आपको सीधे सीधा मैं थाली परोस दूंगा बस। लेकिन देखना आपको पड़ेगा, लिखना आपको पड़ेगा। सोते सोते अकाउंट की वीडियो लेक्चर देखोगे तो नहीं आएगा, वो कंफर्म है। ठीक है, तो चलो खड़े हो जाओ, काम करने का वक्त आ गया, कब तक सोते रहोगे। मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ, एडमिशन शुरू करने जा रहे हैं, तब तक जय हिंद।